हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? तो आज का जो एलपी का टॉपिक है वो लिंग तथा भेद है। इसमें गाइज हम देखने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टेप आपको फॉलो करना होता है जब आप फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास तक के लिए जो है आप व्याकरण के किसी टॉपिक पर जो है अपना एलपी बनाते हैं। तो, तो यहाँ पर जो है आप अगर बनाना चाहते हैं इस टॉपिक पे लेसन प्लान, तो आप जो है फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास तक के लिए बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने थर्ड क्लास के लिए बनाया है। तो सबसे पहले गाइज आपको क्या करना होता है, जनरल ऑब्जेक्टिव, जो जनरल ऑब्जेक्टिव जिसे हम सामान्य उद्देश्य बोलते हैं वो लिखना होता है। बट इसने जो है पहले के एलपी में लिख रखा है, तो उसके बाद जो है हमें अगेन एंड अगेन नहीं लिखना होता, हम विशिष्ट उद्देश्य से स्टार्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य में कुछ पॉइंट आते हैं, जैसे ज्ञानात्मक उद्देश्य, बोधात्मक उद्देश्य, कौशलात्मक उद्देश्य, प्रयोगात्मक उद्देश्य, जीवन कौशल। तो ये सभी पॉइंट आप लिख भी सकते हैं या नहीं भी लिख सकते हैं, बस इनके एक या दो पॉइंट आप जो है लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट आपको क्या करना होता है। आपको जनरल ऑब्जेक्टिव लिखना होता है, उसके बाद स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, देन उसके बाद आपको जो है गाइज शिक्षण विधि, मतलब कि इसमें जो है आप इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए कौन सा मेथड का यूज किया है वो यहाँ पर आप जो है लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको जो है टीएलएम जो आपने यूज़ किया है इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए, क्योंकि टीएलएम से क्या होता है ना, जो आप टॉपिक पढ़ाने वाले हैं वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है एंड बच्चे रिस्पॉन्स करते हैं और क्लास जो है इंटरेक्टिव बनता है और बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं टॉपिक को पढ़ने में तथा समझने में, ठीक है। उसके बाद पूर्व ज्ञान में आप इस चीज़ को लिख सकते हैं एंड इसमें जो है ना पूर्व ज्ञान परीक्षण मतलब पीके टेस्टिंग में आपको क्या करना होता है, इसी से रिलेटेड कुछ टॉपिक जो है आपको मतलब कि पूछने होते हैं, क्या इनके बारे में बच्चों को पहले से कोई जानकारी है, और उसी के आधार पे जो है हम अपना एक प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन जिसे समस्यात्मक प्रश्न बोलते हैं वो बनाते हैं, ठीक है। तो इसी से रिलेट करके आपको जो है क्वेश्चन पूछने हैं। देन उसके बाद जो है आप अपना जो ब्लैक बोर्ड वर्क है वो लिख सकते हैं, उसमें क्या-क्या लिखना होता है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम देख लेते हैं उद्देश्य कथन में आपको जो है जो टॉपिक आप पढ़ाने वाले हैं वो आपको लिखना होता है। उसी प्रकार आप जो है सीरियल नंबर, शिक्षण बिंदु जो आप पढ़ाने वाले हैं वो टॉपिक यहाँ लिख सकते हैं शिक्षण बिंदु में। उसके बाद छात्र अध्यापक क्रिया, उसके बाद छात्र छात्र क्रिया, ठीक है। उसके बाद आपको जो है ना जब आप पढ़ाएंगे तो देन उसमें आपको क्या करना होता है, कुछ क्वेश्चन भी पूछने होते हैं साथ साथ ही साथ, ठीक है। उसे हम बोधात्मक प्रश्न पूछते हैं, बोधात्मक प्रश्न बोलते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है ना क्लास इंटरेक्टिव बनते हैं और बच्चे जो जब रिस्पॉन्स करते हैं तो आपको जो है काफ़ी अच्छा फील होता है। इसलिए जो है हम बोधात्मक प्रश्न हम पूछते रहते हैं और चेक करते रहते हैं क्या बच्चे मतलब कि क्या वो समझ रहे हैं, इस टॉपिक को सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं या नहीं, ठीक है।
देन उसके बाद हम आगे आते हैं। तो उसके बाद जो है कोई आप एक्टिविटी भी करा सकते हैं। उसके बाद अगर नहीं कराना चाहते तो आप इस पॉइंट को हटा भी सकते हैं यहाँ से, आप पुनरावृत्ति प्रश्न और यहाँ पर गृह कार्य दे सकते हैं। ये जो है आपको क्लास में पूछना होता है और ये जो है जो घर से कर कर ले लेकर आएंगे। So thank you friends, next video में मिलते हैं।